नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 11 मई 2023 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी दैनिक राशिफल लेकर। वार के स्वामी देवगुरु बृहस्पति को नमन कर चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के पंचांग की। आज गुरुवार है, ज्येष्ठ मास कृष्ण पक्ष की आज षष्ठी तिथि है, जो दिन में ग्यारह बजकर के सत्ताईस मिनट तक है और इसके पश्चात सप्तमी है। उत्तराषाढ़ा नक्षत्र है दोपहर दो बजकर के सैंतीस मिनट तक और इसके पश्चात श्रवण नक्षत्र है। शुभ योग वणिज करण है। बात हुई पंचांग की। चंद्रमा आज मकर राशि में रहेंगे और अभिजित मुहूर्त का समय दिन में ग्यारह बजकर के अट्ठाईस मिनट से दोपहर बारह बजकर के इक्कीस मिनट तक का होगा। वहीं राहुकाल दोपहर एक बजकर के तीस मिनट से तीन बजे तक। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य से चिरकाल तक लाभ लेना हो, ऐसे प्रत्येक कार्य को अभिजित मुहूर्त में प्रारंभ करना चाहिए। ये अभिजित मुहूर्त हरि को अति प्रिय है। राहुकाल में कोई भी नया कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। प्रिय दर्शकों, दिव्य महाप्रयोग में आज दिव्य चर्चा जन्म कुंडली में शनि के प्रभाव से संबंधित है, ज्ञानवर्धक है। दिव्य महाप्रयोग की बात करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की। गुरु राहु बुध और सूर्य ये चार ग्रह युति बनाकर मेष राशि में संचरण कर रहे हैं और शुक्र का संचरण मिथुन राशि में जारी है। मंगल कर्क में है तो वहीं केतु तुला में, चंद्रमा आज मकर में और शनिदेव कुंभ राशि में संचरण कर रहे हैं यथावत। ये है ग्रह स्थिति।
तो गोचर कुंडली में अगर आज देखें तो चंद्रमा मंगल आमने सामने हैं और ये चंद्रमा आज सूर्य के नक्षत्र में दोपहर तक रहेंगे। दो बजे के बाद ये जब नक्षत्र परिवर्तन करेंगे तो फिर स्वयं के नक्षत्र में ही होंगे। ये चंद्रमा आज आपको किस तरह से प्रभावित करने वाले हैं, बाकी की ग्रह स्थितियां आपको किस तरह से प्रभावित करने वाली हैं, गुरुवार का दिन कौन सी वो राशियां हैं जिनके लिए आज का ये दिन बेहद खास सिद्ध होने वाला है और कौन सी वो राशियां हैं जिन्हें आज बेहद सचेत रहने की आवश्यकता है, कौन सी वो राशियां हैं जिन्हें अपने सभी नए कार्य आज प्रारंभ करना चाहिए और कौन सी वो राशियां हैं जिन्हें अपने नए कार्य प्रारंभ करने से आज बचना चाहिए, और कौन सा उपाय है जिसे करके आप आज इस दिन को श्रेष्ठ बना सकते हैं। इन सभी विषयों की चर्चा आगे हम राशिफल में करेंगे। तो यह है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया है, यानी dainik rashifal तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्म राशि के आधार पर है, यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी जन्म राशि है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। प्रिय दर्शकों, सबसे पहले तो बात कर लेते हैं मुहूर्त की। 16 मई दिन मंगलवार, उस दिन मुहूर्त मिल रहा है प्रसूतिका स्नान का, जो कि प्रातःकाल आठ बजकर के पांच मिनट से नौ बजकर के पच्चीस मिनट तक है। लाल रंग के वस्त्र धारण करने का भी मुहूर्त मिल रहा है प्रातःकाल सात बजकर के ग्यारह मिनट से नौ बजकर के पच्चीस मिनट तक। इसके अलावा उस दिन कोई और मुहूर्त नहीं है। चलिए चलते हैं दिव्य महाप्रयोग की ओर। प्रिय दर्शकों, शनिदेव से संबंधित चर्चा वैसे तो मैं कह सकता हूं कि हर दिन, हर दो दिन, तीन दिन के पश्चात करनी ही पड़ती है, क्योंकि शनिदेव से संबंधित जब आप अनुसंधान करते हैं, खोज करते हैं, रिसर्च करते हैं, तो आपको एक से बढ़कर के एक चीजें मिलती ही रहती है। प्रिय दर्शकों, आज उसी क्रम में मैं शनिदेव से संबंधित कुछ बेहद अद्भुत बातें आपको बताने के लिए उपस्थित हुआ हूं। काल पुरुष का विषाद दुख है शनि। अभी पिछले दिनों शनि के संबंध को नक्षत्र से संबंधित बताया था मैंने आपको कि कुंडली में ये साधना की ओर प्रवृत्त करते हैं जातक को, लेकिन आज आपको कुछ अद्भुत बातें बताने वाला हूं। प्रिय दर्शकों, हम सभी अपने जीवन काल में अगर किसी से प्रभावित हैं तो किससे? महापुरुषों से। हम महापुरुषों को अपना आदर्श मानते हैं, उनसे कहीं ना कहीं हम प्रभावित हैं, उनके पग चिन्हों पर चलने का प्रयत्न करते हैं।
जैसा मैंने अभी भी कहा कि काल पुरुष का दुख विषाद है शनि। और आपको एक कमाल की बात बताऊं, चाहे आप महाराजा हरिश्चंद्र की कुंडली उठा लीजिए, भगवान श्री राम की कुंडली जो कि प्राप्त है, भगवान श्री कृष्ण की कुंडली, महाराज रावण की कुंडली, आदि गुरु शंकराचार्य की कुंडली, ये जितने भी महापुरुष हैं, आप इनकी कुंडली को एक बार उठा करके देखिए, आप आश्चर्यचकित हो जाएंगे कि आप इन सबों की कुंडली में शनिदेव को बेहद बलवान दिखेंगे, देखेंगे, बल्कि शनिदेव उच्च राशि में आप इनकी कुंडली में देख सकेंगे। इनकी कुंडली में शनिदेव को उच्च राशि में देखेंगे। अब जरा गौर करिए, जब काल पुरुष का विषाद है शनि और इन महापुरुषों की कुंडली में वो शनि सर्वाधिक बली स्थिति में आपको दिखता है या उच्च राशि में दिखता है, तो इसका क्या मतलब है? अगर आप ये सोचते हैं कि आज कमाए खाए खत्म किए, तब तो फिर आप शायद शनि के महत्व को नहीं समझ पाएंगे। लेकिन अगर आप ये समझते हैं कि आपके जाने के बाद भी लोग आपके पद चिन्हों पर चलने का प्रयत्न करें, तो विश्वास मानिए कि आपको अपनी जन्म कुंडली में आप किसी भी लग्न के हैं, शनि को देखना चाहिए। जी हां, मैं फिर से दोहरा रहा हूं कि अगर आप केवल इस वर्तमान भौतिक जीवन में भौतिक सुख को पाना चाहते हैं तो आप शुक्र को देखिए, आप गुरु को देखिए, आपको इन्हीं ग्रहों को समझना चाहिए। लेकिन अगर आप सोचते हैं कि मैं कुछ ऐसा कर जाऊं जिसे आने वाली पीढ़ियां भी याद रखें या मेरे पग चिन्हों पर चले लोग मुझे याद रखें, तो विश्वास मानिए दीर्घकालिक जितनी भी घटनाएं होती हैं उस पर किसका आधिपत्य है? शनि का। एक नाम हुआ ऐसा कि क्षणिक नाम है। आपने कुछ किया, लोगों में जय जयकार हुई, बात खत्म हुई। परंतु एक आदर्श के रूप में आपको लोग याद रखें तो इसके लिए जन्म कुंडली में शनि की स्थिति, नवमांश में शनि की कुंडली, शनि की स्थिति, नवमांश कुंडली में शनि की स्थिति आपको अवश्य ही देखनी चाहिए। जन्म कुंडली हो या नवमांश कुंडली, अगर शनि आपको बली स्थिति में दिखाई पड़ते हैं, मैंने बात की उच्च राशि की, मैं कहता हूं बली दिखे शनि, तो इसमें कहीं कोई दो मत नहीं। यह भी मैं हमेशा कहता रहता हूं, यह बात भूलना नहीं चाहिए कि जिस कुंडली में शनिदेव बहुत बली अवस्था में दिखाई पड़े, ऐसे जातक का जीवन जो है वो कहीं ना कहीं नैराश्यपूर्ण हो जाता है। उनके जीवन में निराशा घर करती है। मैंने जिन चार पांच महापुरुषों के नाम आपको गिनाए, चाहे वो महाराज हरिश्चंद्र हो, चाहे भगवान राम हो, कृष्ण हो, महाराज रावण हो, चाहे वो आदि गुरु शंकराचार्य हो, आप इन सबके जीवन में देखें तो एक अलग तरीके का संघर्ष इनके जीवन में रहा है।
और जैसा कि मैंने कहा कि अगर लंबे समय तक आप चाहते हैं कि लोगों के दिमाग में आप बने रहें तो इसके लिए आपकी कुंडली में शनि का प्रभाव समझना बेहद आवश्यक है। वो सभी लोग जिनको अपने, जिनकी कुंडली में शनि बली है, मैं मान के चलता हूं कि अभी के वक्त में, वर्तमान समय में, देखिए हर व्यक्ति का ऐसा कोई उद्देश्य तो है नहीं, हर कोई ऐसा, देखिए ये तय है कि हर किसी का अपना अपना पूर्वार्ध है, प्रारब्ध है। जरूरी नहीं है कि हर व्यक्ति आदि गुरु शंकराचार्य बनने ही आया है, पर आदि गुरु शंकराचार्य भी तो हम ही में से थे, कोई अलग से तो नहीं अवतरित हुए थे। भाई देखिए, ये बात तो सत्य है कि वो अवतार ही था, भगवान शंकर के अवतार थे, लेकिन मैं फिर से वही कहूंगा कि जब हमारा सनातन धर्म यही कहता है कि हम सभी उसी परमात्मा के अंश हैं, तो हम भी किसी न किसी के कहीं ना कहीं, कभी ना कभी किसी देवता के ही अवतार हैं। आप इस बात को सदैव ध्यान में रखिएगा कि क्षीणे पुण्ये मर्त्य लोके विशंति, हम भी किसी न किसी के अवतार हैं। ये अलग बात है कि हम अभी तक आपको, अपने आप को न तो पहचानते हैं, हमारा केवल और केवल उद्देश्य खाना पीना सोना समाप्त हो जाना। हम अपने उद्देश्य को कभी समझ ही नहीं पाए हैं, हम उस गोल को कभी नहीं समझ पाए हैं, उस लक्ष्य को जिसको प्राप्त करने के लिए हमें भेजा गया है। शनि को देखिए, शनि को समझिए, निसंदेह ये शनि दुख के कारक हैं, दुख देते हैं, उसमें कहीं कोई दो मत नहीं कि कुंडली में जिनके भी शनि बली हैं। एक और चीज मैं पैटर्न पर गौर कर रहा था, रिसर्च, जाहिर सी बात है एक ज्योतिषी होने के नाते जब आपको मुझे दिखाना होता है, बताना होता है, तो मुझे बहुत कुछ पढ़ना पड़ता है इसके लिए। तो मैंने ये भी पाया कि जिनकी कुंडली में शनि अष्टम में रहे हैं उन्होंने भी खूब नाम पाया है। अलग बात है कि उनके जीवन में जिनकी भी कुंडली में है वो अपने आप से पूछ सकते हैं, लोगों को बता सकते हैं, उनके जीवन में त्राही त्राही शनि ने मचा दिया होगा। अष्टम का शनि बहुत बहुत कष्ट देते हैं, संघर्ष तो इतना भरपूर करा देते हैं कि जीव, जातक का जीवन ही त्राहिमाम वाला बन जाता है। पर कमाल देखिए कि मैंने ऐसे पैटर्न में ऐसी और भी कई महापुरुषों की कुंडलियों को देखा जिनकी कुंडली में मैंने शनि को बली अवस्था में अष्टम में पाया, बली अवस्था में। एक बात तो तय है कि चाहे वो कुंडली का लग्न हो, चतुर्थ हो, नवम हो, अष्टम हो, दसम भी, शनिदेव का इन भावों में होना अपने आप में अत्यंत श्रेष्ठ है। षष्ठ के शनिदेव भी अत्यंत श्रेष्ठ। तो जैसे भगवान श्री कृष्ण की कुंडली में अगर आप देखें तो उच्च के शनि आपको षष्ठ में दिखाई पड़ेंगे, तो वो जीवन भर शत्रुओं से लड़ते रहे, एक उच्च कोटि के वो राजनीतिज्ञ भी थे और शत्रुहंता तो वो थे ही, अपने शत्रुओं को वो हर तरह से हरा देते थे, तो वो उसके पीछे शनि का बल। तो शनि अद्भुत है, मतलब ये ग्रह जहां जीवन में संघर्ष भर रहा है वही महापुरुषों की कुंडली में एक सीधा पैटर्न आपको दिखेगा, बलि शनि आपको वहां दिखेंगे। यानी उनके जीवन में भी तमाम संघर्ष और परेशानियां रही थी। हम उनकी केवल कहानियां पढ़ते हैं, जरा सोच के देखिए कि जब उनके साथ ये हो रहा होगा तब कैसी उनकी स्थिति होगी। आज हम सिर्फ, सिर्फ उनकी कुछ कहानियां जानते हैं, लेकिन वो जूझ रहे होंगे, जूझे होंगे, तभी तो हम उनको पूज्य मान करके उनकी आज पूजा कर रहे हैं, तभी तो आज हम उनको भगवान के रूप में पूज रहे हैं। आशा करता हूं शनि के इस प्रभाव को अवश्य समझेंगे। मैं भविष्य में जरूर इन महापुरुषों की कुंडलियों को आपके सम्मुख रख करके शनि को किस भाव में रख करके उनको उन्होंने कैसे प्रभावित किया, इस पर चर्चा लेकर के उपस्थित होऊंगा। लेकिन आज राशिफल का विषय है, चलते हैं राशियों राशिफल की ओर। बात करेंगे राशियों के क्रम में पहली राशि मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से आज दसम में है। ये चंद्रमा सूर्य के नक्षत्र और इसके पश्चात फिर स्वयं के नक्षत्र में रहेंगे पूरे दिन। गुरुवार का दिन बढ़िया है आपके लिए, विशेष करके अगर कुछ नया कार्य प्रारंभ करने की सोच रहे हैं तो लाभ के दृष्टिकोण से तो बहुत ही बढ़िया है। कोई ऐसा मसला जहां आप मुसीबत में फंसे हुए थे, आपका कोई काम फंस गया था, सरकारी नौकरी में है, कोई अड़चन आ गई थी, आपके ऊपर कोई आरोप प्रत्यारोप की स्थिति बन गई है, यानी कहीं ना कहीं आप परेशान हैं, उससे बाहर निकलने का मौका मिलेगा। ऐसा कोई मैटर जहां समझौता आप चाहते हैं कि हो जाए तो आज समझौता होगा, यानी जो भी हो आपके पक्ष में ही सब कुछ होने वाला है। धनागमन के रास्ते बन रहे हैं, स्वदेश के साथ साथ विदेश से भी। नौकरी में कोई बड़ा परिवर्तन करने की सोच रहे हैं तो यहां भी आपके मन का होगा। मंगल के परिवर्तन के चलते थोड़ी सी परेशानियां रहेंगी जीवन काल में, लेकिन कहीं ना कहीं लोग मददगार होते रहेंगे। नौकरी, व्यापार, हर मामले में दिन ठीक है, मन लगेगा, काम धंधा बढ़िया चलने वाला है। हालांकि घर के माहौल में थोड़ी नेगेटिविटी जरूर दिखाई पड़ रही है, नकारात्मक ऊर्जा है, इस पर आपको काम करना होगा। कार्यस्थल पर किसी भी प्रकार का बहस किसी के साथ मत करिएगा। लव लाइफ के दृष्टिकोण से आज के दिन को मैं बढ़िया कहूंगा। दाम्पत्य जीवन भी एक हद तक ठीक है, क्योंकि मैं कलह की स्थिति घर में देख रहा हूं तो उसमें आपका दाम्पत्य जीवन प्रभावित है। प्यार का इजहार करने की सोच रहे हैं तो कर सकते हैं, इसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं दिखाई पड़ रही। बात यदि विद्यार्थियों की करें तो मन पढ़ाई में आपका लगेगा। विद्यार्थियों के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया, बल्कि कोई पुरानी गलती इत्यादि थी उसे सुधारने की कोशिश कर रहे हैं तो उस हिसाब से भी दिन बहुत बढ़िया। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो माता के स्वास्थ्य का आज आपको विशेष रूप से अपने ख्याल रखना होगा। माता के स्वास्थ्य में यदि कहीं कोई परेशानी है तो भी उनका ख्याल रखिए। सभी मेष राशि के जातक आज केसर का तिलक प्रातःकाल लगाएं। लकी अंक आपके लिए तीन और लकी कलर आपके लिए आज कत्थई है। निवेश इत्यादि करना चाहते हैं अवश्य करिए। वृषभ के जातकों की बात करूं तो सावधानी के साथ आपको काम करना होगा। हालांकि दिन अच्छा है, परंतु कार्य की समीक्षा करते हुए काम करना होगा। दूसरों की भी सुनिए। पिता के स्वास्थ्य का ख्याल रखिए। अपने मन की करने की जगह अगर आप औरों की भी सुनते रहेंगे तो दिन और ज्यादा आपके लिए अच्छा हो जाएगा।
किसी को धन उधार मत दीजिएगा। दिन ठीक है सो काम बनेगा, कार्यक्षेत्र में मान सम्मान आपको हासिल होगा। बात व्यापारियों की करें तो व्यापारियों के लिए भी आज का दिन बहुत बढ़िया जाता दिखाई पड़ रहा है। बल्कि कहीं पैसा अगर आपका पैसा फंसा हुआ था वो पैसा वापस मिल सकता है अगर आप प्रयत्न करें। क्रोध, जिद, झूठ, इससे आप मुसीबत में पड़ेंगे। आज विशेष रूप से जीवन साथी का सम्मान, वाद विवाद न करें जीवन साथी के साथ। अगर संबंध में कहीं कोई परेशानी है तो उसे सुधारने का प्रयत्न करें। विद्यार्थियों के लिए आज का दिन सामान्यतः ठीक दिखाई पड़ रहा है और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में थोड़ी परेशानी है, विशेष करके पुराना रोग आपको परेशान कर सकता है। आज सभी वृषभ राशि के जातक थोड़ा सा दही लेकर के शिवलिंग पर अर्पित करें। लकी अंक तीन, लकी कलर आपके लिए आज गुलाबी है। निवेश जानकार की राय से। मिथुन के जातकों की यदि बात करें तो दिन ठीक है, कोई खुशखबरी आपको मिलने वाली है। सकारात्मक सोच बनाए रखना होगा। सबके साथ प्रेम से मिल रही है, प्रेम से मिलिए। आज आपसे मिलने वाला व्यक्ति दुखी नहीं होना चाहिए, बस ये मूल मंत्र याद रखिए। समझ लीजिए आपके सभी काम आसानी से बन जाएंगे। ऑफिस में हो या फील्ड वर्क में, आपके सभी काम बनते दिखाई पड़ रहे हैं। नौकरी में प्रगति के दृष्टिकोण से आज आपका दिन बढ़िया है। नई नौकरी के लिए यदि प्रयत्नशील हैं तब भी दिन अच्छा है, सफलता आपको मिलेगी, काम बनता दिखाई पड़ रहा है। कहीं इंटरव्यू इत्यादि देने के लिए सोच रहे हैं तो यहां पर जरूर सचेत रहिए, इंटरव्यू के लिए दिन ठीक नहीं है। व्यापारियों के लिए दिन ठीक है, सफलतादायी रहने वाला है दिन। बल्कि कोई निवेश इत्यादि कर रहे हैं तो अच्छे से भलीभांति से विचार करके और तब निवेश करिए। आलस्य का त्याग बेहद आवश्यक है, क्योंकि आलस्य के कारण आपके काम बिगड़ने वाले हैं। तो जितना हो सके आलस्य से दूरी बनाइए। लव लाइफ के दृष्टिकोण से दिन को ठीक कहूंगा। प्रेम संबंध को विवाह में तब्दील करने के लिए अगर प्रयत्नशील हैं तो भी बात बनेगी। दाम्पत्य जीवन यदि मतभेद की स्थिति है तो धैर्यपूर्वक इसे भी सुलझाने का आपको प्रयत्न करना चाहिए। बात विद्यार्थियों की करें तो विद्यार्थियों के लिए सफलता प्रदायक रहने वाला है दिन। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में कोई परेशानी नहीं है, पर आलस्य आज आपका बहुत बड़ा शत्रु है, ये सबसे बड़ा रोग है, इससे दूरी बना करके रखिए। शिवलिंग पर आज थोड़ा सा दूध अर्पित करिए। लकी अंक एक, लकी कलर आपके लिए आज केसरिया है। बात यदि कर्क की करें तो दिन बहुत बढ़िया है, बेहद श्रेष्ठ, सकारात्मक, समस्या का समाधान भी निकलेगा और काम भी बनेगा। यूं समझ लीजिए कि जैसे भाग्य आपके साथ है, आपकी कोई कामना पूर्ण होते दिखाई पड़ रही है। ऑफिस हो या फील्ड वर्क, आपके सभी कार्य बनेंगे, आपको उसका फायदा मिलेगा। कार्यस्थल पर अगर आप हैं तो भी दिन बहुत बढ़िया है। यूं समझ लीजिए आपका प्रदर्शन जबरदस्त रहने वाला है। व्यापारियों को व्यापार में फायदा होगा और छोटी मोटी यदि कोई परेशानी थी तो उससे मुक्ति मिलेगी। व्यापार को लेकर के यदि कोई यात्रा करने की सोच रहे हैं तो वो कर सकते हैं, यात्रा आपके लिए लाभप्रद रहने वाली है। जिद्द मत करिए, विशेष करके जीवन साथी के साथ संबंध को मधुर बनाए रखिए। जीवन साथी पर किसी तरह का दबाव मत डालिए, इससे ज्यादा परेशानी होती दिखाई पड़ रही है। लव लाइफ के दृष्टिकोण से आज के दिन को मैं ठीक कहूंगा, बढ़िया रहने वाला है। तो ही जीवन साथी से सुख मिलेगा, खुशियां मिलेंगी।
विद्यार्थियों के लिए भी आज का दिन बहुत ही बढ़िया है, अच्छा रहने वाला है दिन। विशेष करके अगर आप मेडिकल फील्ड के विद्यार्थी हैं तब तो कहना ही नहीं, सफलता प्रदायक है दिन। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य को लेकर के जरा सचेत रहना होगा। स्वास्थ्य में थोड़ी परेशानी दिखाई पड़ रही है, विशेष करके जोड़ों के दर्द से आपको परेशानी हो सकती है। आज सभी कर्क राशि के जातक सूर्यार्घ दें, जल में थोड़ा सा रोली डाल करके भुवन भास्कर को अर्घ दिए। लकी अंक एक, लकी कलर आपके लिए आज पीला है, निवेश आप करिए। सिंह के जातकों के लिए भी दिन ठीक है, सकारात्मक रहने वाला है। स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा, पेट से संबंधित परेशानी की संभावना है, बाकी दिन अनुकूल है। दाम्पत्य जीवन सुखद, प्रेम संबंध में भी स्थिति बहुत अच्छी दिखाई पड़ रही है। यात्रा कर सकते हैं पर सावधानी बेहद आवश्यक है। संभव हो तो आज वाहन खुद न चलाएं और अपने शुभचिंतकों की राय मानें। कार्यस्थल पर आपके लिए दिन को मैं बढ़िया कहूंगा। व्यापारियों के लिए भी बढ़िया है, व्यापारिक स्थल पर दिन अच्छा है, सहयोग प्रदायक है, मन खुश रहेगा आपका। अगर आप बेरोजगार हैं तो रोजगार से संबंधित सूचना आपको मिल सकती है, नए सिरे से आपको उस पर प्रयास करना चाहिए। हिम्मत बनाए रखिए और कार्य अपना प्रारंभ करिए, सफलता आपको मिलेगी। किसी को धन उधार मत दीजिए। और बात वहीं प्रेमियों की करें तो प्रेमियों के लिए भी आज का दिन बहुत बढ़िया रहने वाला है, अच्छे से समय बीतेगा। विद्यार्थियों के लिए मेहनत जितना हो सके अधिक से अधिक करिए और स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा। खान पान पर विशेष रूप से कहीं पेट जन्य रोग की संभावना बन रही तो वो न बने। बाकी वैसे दूसरा कोई स्वास्थ्य से संबंधित परेशानी दिखाई नहीं पड़ रही, थोड़ी थकान भी हो, हो सकती है अधिक भाग दौड़ के कारण, तो आराम करिए, सब कुछ ठीक हो जाएगा। आज सिंह राशि के जातक केसर का तिलक अपने माथे पर प्रातःकाल लगाएं। लकी अंक चार, लकी कलर जामुनी है, निवेश कर सकते हैं। कन्या के जातकों को भी निवेश करना चाहिए। जो भी काम आप हाथ में लेंगे समझ लीजिए उसमें आपको सफलता मिलेगी। आज भाग्य को आजमा सकते हैं, भाग्य आपका साथ देगा। परिवार के मध्य कोई अनबन परेशानी चल रही है, खत्म होगी। नौकरी पेशा लोगों के लिए भी आज के दिन को मैं बढ़िया कहूंगा। कोई बड़ा बदलाव करने की सोच रहे हैं, कर सकते हैं। बड़े परिवर्तन के लिए आप तैयार हैं और वो परिवर्तन आपके हित में होने वाला है। योजना बना करके काम करिए, परंतु ये ध्यान रखिए कि अपनी योजना हर किसी से शेयर मत करिए, इससे आपको फायदा होगा। और व्यापारियों के लिए भी आज के दिन को मैं ठीक कहूंगा। कोई बड़ा परिवर्तन करना चाहते हैं, परिवर्तन से संबंधित फैसला करना चाहते हैं तो करिए। पैसों के लेन देन में लापरवाही न हो, इस बात का विशेष रूप से ख्याल रखिए। और मन की बात हर किसी से शेयर आपको नहीं करनी है। विवाद से जितना हो सके दूर रहना है। प्रेमी का सम्मान करिए। और वही बात विद्यार्थियों की करें तो विद्यार्थियों के लिए भी बहुत बढ़िया है दिन, पढ़ाई में मन लगेगा।
एक्स्ट्रा कोई कोर्स इत्यादि कर रहे हैं तो उसके लिए दिन बहुत अच्छा है, उसमें मन लगेगा, आपकी पढ़ाई अच्छी होगी। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में कहीं कोई विशेष परेशानी नहीं दिखाई पड़ रही है। शरबत मिट्टी के पात्र में भरकर के आज शिव मंदिर में जाकर के दान करिए, यानी मिट्टी के पात्र में जल, जल में शक्कर डाल करके शरबत बना लीजिए, उसे जाकर के दान करिए। लकी अंक पांच, लकी कलर आपके लिए आज ब्राउन है। निवेश भी आप करिए। तुला के जातकों के लिए दिन को मैं सामान्य कहूंगा। अगर अच्छा बिताना चाहते हैं तो सबसे पहले विनम्रता के साथ सबके साथ पेश आइए। आपकी ज्यादातर समस्याएं दूर होंगी अगर आप लोगों के साथ विनम्रतापूर्ण व्यवहार करें। कार्यक्षेत्र में मेहनत की स्थिति दिखाई पड़ रही है, कदम बहुत सोच समझ करके आगे बढ़ाना है। जोखिम भरा कोई भी कार्य आपको आज नहीं करना, नहीं तो आपकी सफलता भी बाधित होगी, आप मुसीबत में पड़ेंगे। ज्यादातर कार्यों में समय अत्यधिक जाने वाला है, तो इसे भी लेकर के सचेत रहिए। कार्यस्थल पर जो भी आपके अधीनस्थ हैं उनके साथ जरा विनम्रता से पेश आइए, किसी का अपमान मत करिए, किसी के लिए अभद्र भाषा का प्रयोग मत करिए। व्यापारियों की बात करूं तो ठीक है, कार्यक्षेत्र से जुड़ा कोई बड़ा निर्णय लेना है तो आपको बहुत सचेत रहना होगा। जरूरत पड़े तो अनुभवी जो भी लोग हैं उनकी सलाह आपको ले लेनी चाहिए। तो कुल मिलाकर के तुला राशि के जातकों के लिए दिन खराब नहीं कहूंगा, दिन अच्छा है, पर जरूरत यही है कि आप विनम्रता के साथ सबके साथ पेश आइए। प्यार का अगर जवाब दे रहे हैं, प्यार का इजहार करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, क्योंकि सामने से स्वीकृति मिलने की संभावना है। नए संबंध की शुरुआत हो सकती है। और बात विद्यार्थियों की करें तो मेहनत जितना हो सके अधिक से अधिक करिए, सफलता आपको मिलेगी। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य को लेकर के जरा सचेत रहना होगा, विशेष करके अगर आपको पहले से ही कान इत्यादि से संबंधित, कान में दर्द इत्यादि या सीने में दर्द, ये इन दो जगहों में दर्द से संबंधित कोई परेशानी थी तो अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ख्याल रखिए। शिवलिंग पर आज थोड़ा गंगाजल चढ़ाइएगा। लकी अंक एक, लकी कलर आपके लिए आज मेजेंटा है। वृश्चिक के जातकों के लिए दिन बहुत बढ़िया है, दिन शुभ है, भाग्य आपके साथ है। धन संबंधी मामलों में कोई चिंता थी तो वो चिंता दूर होगी, कोई अच्छी खबर आपको मिलने वाली है। मन की बात हर किसी से शेयर मत करिए। नौकरी पेशा लोगों की बात करूं तो ये दिन आपके लिए बहुत बढ़िया है। कार्यस्थल पर यूं समझ लीजिए कि आपके सभी महत्वपूर्ण कार्य बनते दिखाई पड़ रहे हैं। व्यापारियों के लिए भी आज के दिन को मैं बहुत बढ़िया कहूंगा। आपके जितने भी जरूरी काम थे, विशेष करके जो जटिल काम थे, जो काम नहीं बनते दिख रहे थे, वो बनेंगे। परंतु लोभ में आकर के कोई गलत कार्य, कोई गैरकानूनी कार्य शॉर्टकट से कमाने के चक्कर में मत पड़िएगा, नहीं तो आप पैसों के मामले में ही फंसने वाले भी हैं। निवेश इत्यादि सावधानी के साथ करते चले जाइए, बहुत अच्छा है दिन, अच्छा लाभ मिलेगा। लव लाइफ के दृष्टिकोण से भी आज के दिन को मैं आपके लिए बहुत बढ़िया कहूंगा। प्रेमी के साथ बहुत बढ़िया समय बीतेगा, या यूं कह सकते हैं जितना समय आप गुजार सकते हैं गुजारिए। विद्यार्थियों की बात करूं तो विद्यार्थियों के लिए भी बहुत बढ़िया रहने वाला है दिन, जरूरत पड़ने पर आपको सहयोग मिलेगा। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में कहीं कोई विशेष परेशानी नहीं है, नींद की कमी थोड़ी हो सकती है, बाकी वैसे स्वास्थ्य में कहीं कोई परेशानी नहीं है। आज सभी जो वृश्चिक राशि के जातक हैं वो जल में केसर डाल करके उस शिवलिंग पर अर्पित करें। लकी अंक पांच, लकी कलर आपके लिए सफेद है। निवेश करें।
और यही बात धनु के लिए कहूं तो निवेश आपको करना चाहिए। भाग्य आपका साथ दे रहा है, उत्साह के साथ आगे बढ़िए, आत्मविश्वास बना रहेगा। जो भी जरूरी काम है वो पूर्ण होते दिख रहे हैं। दिन बहुत अच्छा है, कोशिश करते चले जाइए, कठिन से कठिन कार्य भी आपके आसानी से निपटेंगे। नौकरी पेशा लोगों के लिए भी, लिए भी आज के दिन को मैं बहुत अच्छा कहूंगा। और बात यदि व्यापारियों की करूं तो बहुत अच्छा। अगर आपके व्यापारिक क्षेत्र में किसी भी तरह की कोई कानूनी अड़चन आ गई थी तो उससे बाहर निकलने का रास्ता आपको मिलेगा। सरकारी नौकरी कर रहे हैं तो लाभ की योग बन रहे हैं। नौकरी में ट्रांसफर इत्यादि की कोई सूचना थी, आप नहीं चाहते हैं तो इस पर आज बात करने के लिए बहुत बढ़िया है। आवेदन इत्यादि देने के लिए दिन बहुत बढ़िया है, किस्मत का साथ मिलेगा। कोई निवेश करने की सोच रहे हैं तो करिए, निवेश के लिए बढ़िया है। विशेष करके भविष्य को लेकर के अगर कोई निवेश करने की सोच रहे हैं तो करिए। वाणी पर नियंत्रण बेहद आवश्यक है। लव लाइफ के दृष्टिकोण से आज के दिन को मैं बहुत अच्छा कहूंगा। दाम्पत्य जीवन भी सुखद दिखाई पड़ रहा है। जीवन साथी से जरा प्यार से पेश आइए। और बात यदि विद्यार्थियों की करें तो विद्यार्थी वर्ग के लिए भी आज का दिन बेहद खास दिखाई पड़ रहा है, बहुत अच्छा है। स्वास्थ्य के मामले में कहीं कोई विशेष परेशानी नहीं, बस खान पान पर आपको नियंत्रण रखना होगा। अपनी आंखों का ख्याल रखिएगा। गन्ने के रस से आज शिवलिंग पर अभिषेक करिए, शिवलिंग पर अर्पित करिए, विशेष फायदा मिलेगा। लकी अंक दो, लकी कलर आपके लिए सिंदूरी है, निवेश करिए। मकर के जातक निवेश से बचें या निवेश करना जरूरी समझते हैं तो किसी अनुभवी की सलाह से करें। कोई महत्वपूर्ण कदम उठाना चाहते हैं तो उसके लिए दिन उत्तम नहीं है। छोटी मोटी बाधाएं कार्यों में आती रहेंगी। कार्य रुक रुक करके पूर्ण होते दिखाई पड़ रहे हैं। नौकरी पेशा लोगों को भी कार्य क्षेत्र में जरा सावधान रहना चाहिए। आज का दिन परेशानी लेकर के आ रहा है। कोई ऐसी सूचना आपको मिल सकती है जो कि दुखी करे। जल्दबाजी में आपको कोई निर्णय नहीं लेना चाहिए। आज का मूल मंत्र है आपके लिए, शत्रुता का त्याग करिए। शत्रु से भी आज मित्रवत व्यवहार रखने का प्रयत्न करिए या तो दूरी बना करके रखिए, इसी में आपका लाभ है। बिन मांगी सलाह मत दीजिए, किसी के कार्य में दखलंदाजी मत करिए। दाम्पत्य जीवन सामान्य दिखाई पड़ रहा है, प्रेम संबंध में विवाद की स्थिति है। और बात यदि अविवाहितों की करें तो विवाह का प्रस्ताव देने और लेने दोनों के लिए दिन ठीक नहीं है। और बात यदि विद्यार्थियों की करें तो विद्यार्थियों के लिए भी आज के दिन को मैं बहुत अनुकूल नहीं कहूंगा। मन पढ़ाई में कम ही लगेगा, इधर उधर की चीजों में ही आपका समय जाने वाला है। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में भी परेशानी है। भूख न लगना और नींद की कमी से भी आज आपको परेशानी होने वाली है। शिव मंदिर में जाइए, शिवलिंग पर पंचामृत अर्पित करिए। लकी अंक एक, लकी कलर आपके लिए आज कत्थई, निवेश नहीं करना।
कुंभ के जातकों की यदि बात करूं तो आत्मविश्वास बना रहेगा। हालांकि लगभग हर कार्य को पूरा करने में छोटी मोटी बाधा परेशानियां आती रहेंगी, परंतु एक मूल मंत्र आज आपको याद रखना है कि जो काम हाथ में लिया उसे पूरा करने का प्रयत्न करिए। संभव है कि परिस्थितियां आपके पक्ष में ना हो तब भी कोई बड़ी जिम्मेदारी मिल सकती है। हालांकि एक बात बता दूं कि आपके साथ के लोग ही आज आपका साथ छोड़ेंगे, परेशान मत होइएगा, सचेत रहिएगा। व्यापारियों की बात करूं तो यात्रा है, परंतु सावधान होकर के यात्रा करिए। अपनी योजना किसी से शेयर मत करिए। जहां लाभ की स्थिति दिखाई पड़ रही है वहां छोटी मोटी परेशानियां भी निरंतर आएंगी। कोई गैर कानूनी काम मत करिए और सबसे जरूरी बात है, किसी को धन उधार मत दीजिएगा। जीवन साथी का साथ मिलेगा, जीवन साथी से जरूरत पड़ने पर सहयोग भी मिल जाएगा। दाम्पत्य जीवन सुखद है। प्रेम संबंध के मामले में भी आज के दिन को मैं ठीक कहूंगा। विद्यार्थियों के लिए दिन उत्तम नहीं है, सामान्य समय इधर उधर की चीजों में ही व्यर्थ बर्बाद होने वाला है। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में भी थोड़ी परेशानी दिखाई पड़ रही है। नींद की कमी, बेचैनी, जिन लोगों को मानसिक अशांति या डिप्रेशन की शिकायत है वो अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ख्याल रखें। आज इत्र का प्रयोग करें। सभी कुंभ राशि के जातक अपने ऊपर इत्र लगाएं, इत्र लगाकर कहीं यानी परफ्यूम वगैरह तो ही घर से बाहर जाएं। लकी अंक एक, लकी कलर आपके लिए आज मैरून है। निवेश से बचिए। मीन के जातकों के लिए दिन बहुत बढ़िया है, हर तरह से सफलता, यूं समझ लीजिए विजय प्रदायक है दिन। आर्थिक परेशानियां हल होते दिख रही हैं। नौकरी पेशा है, व्यापारी हैं, सबके लिए आज के दिन को मैं बहुत बढ़िया कहूंगा। ऑफिस में हो, फील्ड वर्क में हो, हर जगह यूं समझ लीजिए काम बनेंगे। उच्चाधिकारी बॉस आपसे खुश रहेंगे। कोई बिगड़ा काम भी आज बन सकता है। यूं समझ लीजिए कि दिन बहुत अच्छा है। तो ही नई नौकरी के लिए यदि प्रयत्नशील हैं तो भी सफलता। आज आपके प्रयास हर जगह सफल होते दिखाई पड़ रहे हैं, नई नौकरी मिलती दिखाई पड़ रही है। व्यापारियों के लिए भी आज के दिन को मैं बहुत बढ़िया कहूंगा। व्यापार के विस्तार के लिए जो भी आपको करना पड़ेगा तो करिए। कोई निवेश इत्यादि करना चाहते हैं तो करिए, कोई बड़ा फैसला करना चाहते हैं अवश्य करिए। फैसले आपको तरक्की देने वाले हैं, फायदा आपको मिलेगा। कहीं पैसा फंसा हुआ था, रुका हुआ था, वो वापस मिलता दिखाई पड़ रहा है। राजनीति से जुड़े हुए हैं तो विशेष रूप से सचेत रहिए। अपनी बात तोड़ मरोड़ कर या घुमा फिरा करके नहीं, सीधी बात आज रखिएगा। लव लाइफ के दृष्टिकोण से दिन को मैं सामान्यतः ठीक कहूंगा। कुछ मामलों में मतभेद की स्थिति है तो संभाल लीजिएगा। दाम्पत्य जीवन तो फिर भी सुखद ही है। और बात यदि विद्यार्थियों की करें तो पढ़ाई को लेकर के जितना हो सके गंभीर हो जाइए। दिन अच्छा है, मेहनत करिए, सफलता आपको मिलेगी। और स्वास्थ्य का विशेष रूप से ख्याल रखिएगा, विशेष करके पेट का आपको ख्याल रखना है। जिनको पित्तजन्य रोग है, पेट में जलन इत्यादि की शिकायत रहती है, वो अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखें और शिवलिंग पर आज शहद अर्पित करें, फायदा इससे मिलेगा। लकी अंक आपके लिए नौ, लकी कलर आपके लिए आज पिंक है और निवेश आप कर सकते हैं। तो प्रिय दर्शकों, ये था मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों का पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही। इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।